नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, नवरात्र का पर्व बहुत ही खास और महत्वपूर्ण माना जाता है। इसमें देवी शक्ति के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना की जाती है। भक्त माँ दुर्गा को प्रसन्न करने और जीवन में सुख समृद्धि लाने के लिए कई तरह के उपाय करते हैं। इन्हीं में से एक ऐसा उपाय है जिसमें माँ दुर्गा शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं। यह उपाय सिंदूर से जुड़ा है। जी हाँ दोस्तों, माँ दुर्गा की उपासना में सिंदूर का खास महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि माँ दुर्गा को नियमित सिंदूर चढ़ाने से जीवन में सभी परेशानियों का नाश होता है, साथ ही क्लेश भी दूर हो जाता है और जीवन में सुख की प्राप्ति होती है। दोस्तों, आपको बता दें कि माँ दुर्गा को चढ़ाया गया सिंदूर सौभाग्य वृद्धि करने वाला होता है। अगर सुहागन महिला इस सिंदूर को घर के मंदिर में रखे तो इससे माँ दुर्गा की कृपा बनी रहती है। इस सिंदूर में बहुत चमत्कारी शक्तियाँ होती हैं। इसी वजह से सिंदूर को तांत्रिक क्रियाओं में भी उपयोग में लाया जाता है। साथ ही सिंदूर को टोने टोटके में भी प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, यह सिंदूर के उपाय महिला या पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। navratri खत्म होने से पहले घी में सिंदूर मिलाकर हनुमान जी को लगाने से डर और समस्त परेशानियों से मुक्ति मिलती है। लेकिन महिलाएं हनुमान जी को सिंदूर ना लगाएं। वह पुजारी या फिर किसी घर के पुरुष से हनुमान जी को सिंदूर लगवा सकती हैं। ऐसा करने से आपकी ग्रह दशा जल्द ही ठीक हो जाएगी। साथ ही navratri में हत्था जोड़ी पर सिंदूर चढ़ाकर देवी की पूजा करने से सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। इस सिंदूर से घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक का चिन्ह बना लें। ऐसा करने से घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करेगी। साथ ही घर धन धान्य से भरा रहेगा। दोस्तों, यदि आप कर्ज से अत्यधिक परेशान हैं तो आप navratri के दिन एक पीपल के पत्ते पर चमेली के तेल और सिंदूर का पेस्ट बना लें और पीपल के चिकने हिस्से पर भगवान श्री राम जी का नाम लिखें और नवरात्र के मंगलवार को वह पत्ता हनुमान जी के चरणों में जाकर चढ़ा दें। इसके बाद यह उपाय लगातार हर मंगलवार को करें। यदि आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा और आपके सभी कार्य आपके भाग्य की वजह से बिगड़ते जा रहे हैं तो आप navratri पर माँ भगवती का पूजन करते समय उन्हें रोली की बजाय सिंदूर से तिलक करें और उनसे अपनी इस समस्या को जल्द से जल्द ठीक करने के लिए प्रार्थना करें।
यदि आपको शत्रु अत्यधिक परेशान करते हैं और आप हर समय अपने शत्रुओं से घिरे रहते हैं तो navratri पर माँ दुर्गा की लाल sindoor से पूजा करें और इसके बाद इस sindoor का तिलक करें। ऐसा करने से आपकी शत्रु बाधा हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। अगर आपके पास पैसा टिकता नहीं है या फिर हमेशा पैसों की तंगी से परेशान रहते हैं तो navratri के दिन एक काची नारियल में sindoor लगाकर उसे लाल कपड़े में बांधकर माँ भगवती दुर्गा को अर्पित करके नौ दिनों तक उसकी पूजा करें और आप जहाँ पैसे रखते हैं उसे वहाँ रख दें। इसके बाद माँ दुर्गा से प्रार्थना करें कि वह आपकी परेशानी जल्द से जल्द दूर कर दें। अगर आप जीवन की सभी समस्याओं से छुटकारा पाना चाहते हैं तो माँ दुर्गा को navratri में पूरा श्रृंगार अर्पित करें जिसमें sindoor अवश्य हो। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको जीवन की सभी समस्याओं से छुटकारा मिल जाएगा। यदि आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं है तो आप navratri पर माँ दुर्गा के मंदिर में लगातार नौ दिन तक जाकर sindoor अर्पित करें। ऐसा करने से आपको माँ दुर्गा के आशीर्वाद से जल्द ही संतान सुख की प्राप्ति होगी। बोलो दुर्गा माता की जय। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।